जी हाँ, आज के वीडियो में आप सभी को बताने वाली हूँ जिनकी शादी नहीं हो रही है। जी हाँ, परिवार वाले, घर वाले जो है वो लड़का ढूंढ ढूंढ के के परेशान हो गए हाँ, जिनकी शादियों में बहुत प्रॉब्लम आ रहा है और कहीं ना कहीं कुछ सारा चीज़ होते होते रुक जा रहा है, तो मैं उन लड़कियों को, उन माता पिता को जो अपने बच्चों के लिए की शादी के लिए बहुत परेशान हैं, तो बाद से सामने से शादी का रिश्ता आएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन है उसे प्रेस ज़रूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। जी हाँ, आज के वीडियो में आप सभी को बताने वाली हूँ जिनकी शादी नहीं हो रही है। जी हाँ, परिवार वाले, घर वाले जो है वो लड़का ढूंढ ढूंढ के के परेशान हो गए, चप्पल गया है, छाते पे छाते टूट गए हैं। पहले ज़माने में होता था कि चप्पल और छाता लेके लोग बरतुहारी करने जाता था, गुआई करने जाता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है, मॉडल ज़माना है, बाइक से भी लोग चले जाते हैं। लेकिन जी हाँ, जिनकी शादियों में बहुत प्रॉब्लम आ रहा है और कहीं ना कहीं कुछ सारा चीज़ होते होते रुक जा रहा है, तो मैं उन लड़कियों को, उन माता पिता को जो अपने बच्चों के लिए की शादी के लिए बहुत परेशान हैं, तो उनको मैं बता दूं कि अभी सावन का महीना चल रहा है। जी हाँ, तो इसमें मंगला गौरी का पूजा होता है, जो कि जिनकी शादी में बाधा है या बहुत देर हो गई है, शादी नहीं हो रही है, सोच रहे हैं अब कैसे हो, क्या करे, क्या नियम करे, तो इसका पूजा आप मंगला गौरी का पूजा कर सकते हैं। जी हाँ, मंगल को ही ये पूजा किया जाता है। और आपको यूट्यूब पे आप पूजा विधि अगर आप लोग को चाहिए तो मैं अपडेट कर दूंगी कि पूजा में क्या-क्या सामग्री लगता है, और सिर्फ और सिर्फ मंगल को ही होता है। तो सावन में जितना भी मंगल पड़े आप उस मंगल, एक महीने का सावन पड़ता है तो चार या पाँच ऐसे करके होता है। इस बार दो, इस बार दो पड़ा है तो इस बार आठ या नौ है, तो आप उस तरह से आठों या नौ सारे मंगला गौरी का जो पूजा है वो कर लीजिए। मंदिर में कीजिए तो घर पे पंडित जी आ जाए तो बहुत अच्छा, नहीं तो आप मंदिर में जाके मंगला गौरी का पूजा कीजिए और पंडित जी को दान दक्षिणा दीजिए। जी हाँ, इसमें हल्दी का जो है वो शिवलिंग बनाया जाता है और इसमें मंगला गौरी का पूजा किया जाता है, पूरे विधि विधान से इसका पूजा होता है। और आपको मैं बता दूं कि ये उपाय, जी हाँ, इस पूजे के बाद, इस पूजा के बाद से सामने से शादी का रिश्ता आएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा कि कब आपकी लड़की या लड़के की शादी हो गई, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो एक बार आप ज़रूर ये, एक बार आप लोग ज़रूर मंगला गौरी का पूजा अपने बच्चों से करवाएं। जी हाँ, बच्चों को ही करना है, माता पिता को करवाना है, बच्चे ही करेंगे, माता पिता नहीं। और इस दिन फास्टिंग किया जाता है। जी हाँ, इस दिन फलहार पे ही रहा जाता है। तो सावन में जो लड़कियां सोमवारी करती हैं तो उनके लिए तो बहुत परेशानी है, और जो नहीं करती हैं तो उनके लिए तो बहुत अच्छा है। जी हाँ, लेकिन एक बार ज़रूर करें।
और उसके बाद जी हाँ, मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि आपकी शादी में जो दिक्कतें हो रही थी वो ख़त्म हुई कि नहीं, आपकी शादी कितने सालों से आप लोग परेशान थे, आपके घर वाले परेशान थे और हुई कि नहीं, तो मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएगा। और एक बार जी हाँ, मैं यहाँ पे स्क्रीनशॉट लगा दूँगी, जी हाँ, इस साल कितना मंगला गौरी का पूजा है, तो आप लोग कर सकते हैं। और बहुत लोग हैं कि संकल्प ले लेते हैं साल भर का, तो वो प्लीज़ बिल्कुल ना करें। कहा जाता है सावन में जितना मंगल पड़े उस मंगल में ही आप लोग मंगला गौरी का पूजा कर सकते हैं। तो कैसा लगा आप सभी को हमारा ये मंगला गौरी पूजा, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड share करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.